Hello everyone and welcome back to the channel. तो क्या हाल है जी, पढ़ाई की याद आई गई तो चलो शुरू करते हैं। तो आज हम पढ़ने वाले हैं Class 7 Sanskrit का द्वादश पाठ, जिसका मतलब होता है ट्वेल्थ चैप्टर, जिसका नाम है Vidyadhanam, यानी कि विद्या जो धन है, विद्या एक धन है, उसके बारे में बताया गया है इस चैप्टर में। ठीक है, बड़ा सिंपल सबसे छोटू सा चैप्टर है, इसको फटाफट खत्म कर लेंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करने से पहले एक बार याद दिलाना चाहता हूँ कि अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो कर लो। Class 7 से रिलेटेड सारा कंटेंट आपको यहाँ मिलने वाला है, एकदम बड़े भैया स्टाइल पढ़ाई में। ठीक है, जो सबसे बेस्ट होती है I think. ठीक है, उससे आपको सब समझ में आ जाता है ईजिली। कोई दिक्कत होती है तो कमेंट में कुछ भी लिख सकते हो, कोई टेंशन नहीं है। ठीक है, अपन सब कुछ क्लियर करेंगे इधर। तो चलो, अपन को हिंदी आती है, हिंदी पढ़ेंगे। ये क्या है, श्लोक है, एक सिर्फ दो श्लोक हैं इस चैप्टर में, उनको फटाफट निपटाएंगे। तो क्या लिखा है पहले तो समझ लो। न चौर्यहार्यम न च राजहार्यम न भ्रातृभाज्यम न च भारकारी। ठीक है, लाइन बाय लाइन देखो। अब आपको ये अन्वय, आपको पता है ना, अन्वय कर दिया हमने, मतलब Sanskrit थोड़ा आगे पीछे करके चलती है, तो हमने उसको इस तरीके से लिख दिया कि वो हिंदी के सेंटेंसेस में इजीली कन्वर्ट हो सके। तो हम वर्ड सेम रहेंगे, बस इसको हिंदी में ट्रांसलेट करके समझेंगे। देखो, Vidyadhanam न चौर्यहारम, इसमें जो न से शुरू हो रहा है ना, मतलब है नहीं, और क्या नहीं, विद्याधन की बात हो रही है। तो विद्याधन क्या नहीं होता, चौर्यहार्यम यानी कि चोरों के द्वारा चुराए जाने योग्य, चौर्यहारम नहीं है, यानी कि विद्या जो ऐसा धन है जो चोरी नहीं किया जा सकता। न च राज्यहार्यम, राजहार्यम न राजा द्वारा छीनने योग्य है, ना ही ये किसी राजा से, राजा इसे छीन सकता। न भ्रातृभाज्यम यानी कि न ही भाई द्वारा बांटने योग्य है, मतलब जमीन होती है पापा की, वो भाइयों में बंटती है, उसके चक्कर में लड़ाइयाँ होती हैं कि नहीं, तो इसी तरीके से कोई भाई से बांट नहीं सकता, छीन नहीं सकता आपसे। ठीक है, और व्यक्त करते, अब देखो आगे पढ़ लेते हैं। ठीक है, व्यय कृते वर्धत एव नित्यम और Vidyadhanam सर्वधनम सर्वधन प्रधानम। अब देखो इसको अन्वय में समझते हैं, क्या है, व्यय कृते नित्यम एव वर्धते, इसका वर्धते, इसका मतलब क्या है, यह व्यय यानी कि ये खर्च, व्यय मतलब खर्च करने पर नित्य ही बढ़ता है, आप जितना इसे खर्च करोगे ये उतना ज्यादा बढ़ता है। Vidyadhanam सर्वधन प्रधानम, जो विद्याधन है वो क्या है, सभी धनों में श्रेष्ठ है, सर्वधन प्रधान है। आया समझ में? चलो अब हमने इसको भी अन्वय बना दिया, अन्वय से पढ़ेंगे। विद्या नाम नरस्य अधिकम रूपम, यानी कि विद्या ही मनुष्य का वास्तविक सौंदर्य है। विद्या नाम नरस्य यानी कि नर का, नर हम कौन है, इंसान है, अधिकम रूपम, वही अधिकम आपका वास्तविक सौंदर्य सुंदरता है।
अब क्या लिखा है? प्रच्छन्न गुप्तम, यानी कि अत्यंत छुपा हुआ, अत्यंत गुप्त धन। ये कैसा धन है जो अगर कोई देख नहीं सकता, आपके दिमाग के अंदर है ना। अब आपके पास पैसे हैं, जेब में है, कहीं रखोगे, बैंक में रखोगे, कोई ना कोई देख सकता है ना उनको। बट विद्याधन ऐसा है कि जब तक आप शांत रहोगे तब तक वो कोई पता नहीं लगा सकता, ठीक है। विद्या भोगकारी, यानी कि विद्या क्या है? भोग का साधन है। भोग यानी कि हमारा खाना, पोषण पालन, हम विद्या है, नॉलेज है तो जॉब मिलती है। यश सुखकारी, यानी कि विद्या भोग का साधन उपलब्ध कराने वाली है और प्रसिद्धि और सुख देने वाली। यश का मतलब प्रसिद्धि, सुख का मतलब आप जानते हैं, तो सुखकारी है और यशकारी यानी कि भोग सुख देती है और हमें यश देती है। विद्या गुरुणाम गुरु, विद्या क्या है? गुरुओं की गुरु है। गुरुणाम गुरु यानी कि गुरुओं की भी गुरु है। विदेश गमने विद्या बंधुजन, विदेश गमने यानी कि विदेश जाने पर विद्या मित्र है। मतलब जब आप बाहर चले जाओगे दूसरे देश में जहाँ कोई नहीं जानता, वहाँ सिर्फ आप विद्या के नाम से, भाई शक्ल से कोई यार दोस्त तो है नहीं आपका, आप कितने नॉलेजेबल इंसान हो इसके बेस पर ही आपके वहाँ दोस्त बनेंगे, जान पहचान होगी, आपकी रिस्पेक्ट होगी, तो वही इकलौती आपकी दोस्त है। विद्या परा देवता, विद्या सबसे बड़ी देवता है। राजसु विद्या पूज्यते, जो राजा लोग हैं वो भी क्या करते हैं? विद्या की पूजा करते हैं, विद्या को पूजते हैं, न कि धन को। राजसु विद्या पूजते न ही धनम, यानी कि वो लोग विद्या की पूजा करते हैं न कि धन की। राजा लोगों के पास बहुत धन होता है। विद्या विहीन पशु, यानी कि विद्या के बिना मनुष्य क्या है? पशु के समान है। ठीक है, आगे समझ में। तो इसी के साथ इतना छोटा सा चैप्टर था, मात्र पाँच मिनट की वीडियो में अपन ने खत्म कर दिया। कुछ कंफ्यूजन रह गई तो क्या करना है, कमेंट कर देना है। ठीक है, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर दो ऐसी बहुत सारी और वीडियोस देखने के लिए। हम आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय जी, टेक केयर एंड पढ़ते रहिए।